हेलो फ्रेंड आप लोग कैसे हैं मैं उमीद करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे तो फाइनली फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप लोग लोग 37 रुपिया पेटियम कैस वह भी अपने बैंक एकांट में ले सकते हैं बहुत आसानी के साथ अगर दोस्तों आप लोग जानना चाहते हैं तो वीडियो को थोड़ा से भी इसकीप ना करें अगर दोस्तों वीडियो को करते हैं तो यह जो ट्रिक है यह काम नहीं करेगा और आप लोग 3700 रुपया नहीं ले पाएंगे अलिमिटेट बार आप ले सकते हैं मैं आपको इस वीडियो में सारा ट्रिक बताने वाला हूं और साथी साथ दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि किसी तरह का भी हैकिंग टैकिंग नहीं है यह जन्मीन ट्रिक है यहां पर मैं आ आपको यहां पर लाइब विड्रॉल भी करके देखाऊंगा अपने बैंक एकाउंट में अगर दोस्तों आप लोग जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आकरी तक जरूर देखें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो में आगे बरने से पहल आपको सबसे पहले मिल सके और आप हमारे लेटेश्ट वीडियो का लूप सबसे पहले उठा पाएं तो यह सब सारी जानकारी अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको लेचलता हूँ अपने मॉवाइल पे और साथी साथ दोस्तों मैं आपको बता दूँ क कि आप लोग अपने मोवाइल में पेटियम एपलिकेशन इंस्टाल करके रखेंगे पेटियम के दौरा ही मैं आपको बताओंगा कि किस तरह से आप लोग यहां पे देख पा रहे हैं हम आ चुके हैं अपने मोवाइल स्क्रीन पे और हमने पेटियम को भी ओपें करके रखा हुआ है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि यह ट्रीक जो है अनलिमिटेड बार किया जा सकता है लेकिन आपको हर बार नया नया नमबर यूज करना होगा यहां पर दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप लोग 30 रूपिया पांच मिनट के अंदर अपने बैंक एकॉंड में पेटियम के दोबारा ले सकते हैं अगर दोस्तों आप लोग सीखना चाहते हैं कि यह कैसे हो सकता है जो प्रोसेस मैं आपको लोग इन कर लें और शाती साथ आप लोग अपने पेटियम एप्लिकेशन को अपडेट कर लें अगर अभी तक आपने अपडेट नहीं किया है तो आपको अपडेट करना होगा तभी दोस्तों आप लोग इस प्रोसेस का फाइदा उठा पाएंगे तो चलिए वीडियो में आगे बलते हैं और आपको हम फटा-फट बताते हैं अब दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं उसे अप डीपली समझें अपने वेडियम एपलिकेशन को आप अपडेट कर लें अपडेट करने के बाद आप चाहों तो लोग इन कर सकते हैं या नहीं तो आप डारेक्ट आप पैसा जो भी earning करेंगे वो directly आप अपने bank account में ले पाएंगे तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे लेना है जब दोस्तों आप लोग यहां पर प्रेटियम application को open कर लेंगे तो आप simply यहां पर लिखेंगे gold ठीक है चलिए हम यहां पर gold लिखते हैं और यहां पर दोस् कि मैं आपको अभी promo code के बारे में बताने वाला हूं तो यहां पर have a promo code की उपर आपको करना है क्लिक जैसे दोस्तों आप यहां पर करोगे तो यहां पर एक option मिलता है यहां पर दोस्तों आपको एक promo code को apply करना होगा तो यहां पर हम लिखेंगे free 40 ठीक है यह promo code है इसे आपक देना चाहते हैं वह नाम यहां पर आप दे शकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और यहां पर दोस्तों आपको अपना pin code भी देना है तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि यहां पर दोस्तों आपको अपना pin code देना है ठीक है तो हमने यहां पर दे दिया अब दोस्तों यहां पर आपको प्रोसेस के ओपर करना है क्लिक जैसी दोस्तों आप यहाँ पर करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पर in derfayse मिलेगा और आपको यहाँ पर wait करना है ठीक है wait करने के बाद दोस्तों यह page automatic यहाँ पर refresh होगा और refresh होने के बाद आपको यहां पे इस तरह का इंटरफेस मिलता है, यहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि इतना gold यहां आपके wallet में जमा हो गया है, अब आपको यहां पे back होना है, back होने के बाद passbook के ओपर करना है, click, ठीक है आपका जो भी lock को लगागे रखा है आपने, आप अपना lock को य 30 रुपिया 96 पैसा देखने को मिल रहा है, अब दोस्तों आप लोग इसे बहुत ही आसानी के साथ यहां पे यह कर सकते हैं, ठीक है, तो यहां पे दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आप लोग यहां से sale gold के उपर करेंगे, क्लिक, ठीक है, जैसी दोस्तों आप यहां पे करोगे, तो आपको यहां पे नीचे में इसका यहां पे पैसा दिखेगा, तो सिंपली आपको सैंधी सुरूपिया ही यहां पे करना है, ठीक है, करने के बाद दोस्तों यहां पे आप प्रोसेस के ओपर करेंगे, क्लिक, तो यहां पे दोस्तों आपको account number डालना है, नाम डालना, ifc code डालना है तो चलिए हम account number यहां पर डाल देते हैं अब दोस्तों यहां पर आपको अपना नाम डालना है चलिए हम नाम डालते हैं जो भी आपका नाम होगा bank में वो नाम आप यहां पर डाल दीगे तो हम यहां पर अपना नाम डाल देते हैं ठीक है उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको option मिलता है IFC code तो यहां पर simply आप get IFC code के ओपर क्लिक करके अपना bank यहां पर select कर लेंगे जो भी आपका bank है यहां पर उसका नाम दीजी आप और यहां पर get branch के ओपर करेंगे क्लिक आपका जो भी branch है आप उसे select कर ले तो हमारा branch यहां पर ADB पूर्णिया ठीक है यह आप देख सकते हैं हमारा यानि IFC code यहां पर मुझे मिल चुका है अब दोस्तों हमें यहां पर करना है continue के ओपर ठीक है तो यह verify हो चुका है अब यहा करने के बाद दोस्तों आपके register mobile नमर में एक password जाएगा उस password को यहां पर आपको इंटर करना है तो चलिए हम वेट करते हैं password यहां पर हमारे पास आ चुका है तो चलिए हम password भी फटा-फट डाल देते हैं ठीक है तो हमारा जो password है वह हम password यहां पर डाल रहा है तो यहां पर दोस्तों हमने अपना password डाल दिया है अब हम confirm के ओपर करेंगे click तो यहां पर दोस्तों अभी time लगेगा थोरा सा आप यहां पर wait किजिए यह page अभी automatic refresh होगा जैसी दोस्तों यहां पर refresh होता है आपको समझ में आ जाएगा और आपके mobile में भी message मिल जाएगा कि भाई पैसा भ fresh हो रहा है तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह confirm हो चुका है इतना तक तो आपको wait करना है और कुछ time के बाद आपके bank account में भी सैतिस रूपया credit कर दिया जाएगा तो इस process को follow करते हुए आप लोग बहुत ही आसानी के साथ सैतिस रूपया अपने bank account में ले सकते ह हैं बिना कोई जहमेला के तो finally friend आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना क्याल रखें कुछ रहें इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब करने थैंक्यों फूर बाचेंग